Hello friends, welcome to my channel Dream Puff. आप देख रहे हैं ड्रीम पफ और मैं हूँ देवघरिया अर्चना। तो आज मैं आपके सामने जो वीडियो लेकर के आई हूँ वो मेरी स्टूडेंट आपको शो करेंगी कि कैसे आज उन्होंने अपने केक के ऊपर कौन सा इफेक्ट देने की कोशिश की और कौन कौन सी गड़बड़ियां हुई और क्या गलती हमने की है इस वीडियो में। तो इन सारी चीजों को जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल में। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, सो that dream puff पर अपलोड होने वाली हर वीडियो सबसे पहले आपके घर तक पहुंचे। और दोस्तों, जैसा कि मैंने वादा किया था कि ड्रीम पफ हमेशा एगलेस बेकिंग लेकर के आपके सामने हाजिर होती रहेगी और कुछ देवघरिया रेसिपी, तो दोस्तों कुछ नहीं, हमने ढेर सारी देवघरिया रेसिपी को अपलोड किया है, तो बने रहिए मेरे चैनल में। और चलिए देखते हैं कि आज की इस वीडियो में हमने कौन कौन सी गड़बड़ियां की है। Now let's start.
तो दोस्तों यहाँ पर हमने 1 कप वनीला प्रीमिक्स से लेकर के अपनी chocolate बैटर को रेडी किया था और इसे कढ़ाई में बेक कर लिया था। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी कलर आई है और इसे हमने एक घंटे तक ठंडा करके डीमोल्ड कर लिया और नाइफ से अब इसकी कटिंग लगा रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम शो करने वाले हैं कि कैसे टाइगर प्रिंट बनाते हैं, tiger print cake या tiger effect cake. तो बहुत ही शॉर्ट वीडियो आज मैं लेकर के आई हूँ दोस्तों, क्योंकि हमेशा सेम वीडियो अपलोड करने से हमारे व्यूवर्स भी काफ़ी बोर फील करते हैं। सेम टू सेम वीडियो, वही रेसिपी, तो इसे इसी बोरियत से बचने के लिए आज की इस वीडियो को मैंने बहुत शॉर्ट कर दिया है, जिसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी। और यहाँ टर्न टेबल पर मैंने एक हैंकी को रख लिया है, उसके बाद केक बोर्ड को रख लिया है ताकि हमारा केक बोर्ड स्लिप नहीं करे। और सबसे पहले मैं अपनी स्टूडेंट को इंस्ट्रक्ट कर रही हूँ कि पैलेट नाइफ पर कैसे फिंगर रखना है और इसे टर्न टेबल पर चलाना कैसे है। जब हम स्पॉन्ज की आइसिंग करते हैं उस दौरान पैलेट नाइफ को किस एंगल पर सेट करना चाहिए ताकि हमारा क्रीम अच्छी तरह से स्प्रेड हो जाए। तो यहाँ सबसे पहले केक बोर्ड पर थोड़ी सी क्रीम अप्लाई करके हम लोग क्या करेंगे, केक स्पॉन्ज को सेट कर लेंगे सेंटर पॉइंट पे। केक बोर्ड पर बीचों बीच हमारी स्पॉन्ज रहनी चाहिए। अगर टेढ़ा मेढ़ा हम लोग रखते हैं तो लास्ट में ना तो बॉर्डर बन पाता है, ना डिज़ाइन अच्छी होती है और केक देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो इस तरह से इन सारी बातों का ध्यान रखते हुए हमें अपने केक को रेडी करना है। और यहाँ हमने एक पतली सी लेयर से अपने केक स्पॉन्ज को ढक लिया है। और दोस्तों ऊपर टॉप वाला जो लेयर होता है वो समान लेबलिंग नहीं होती है उसकी, थोड़ा सा कभी फूल जाता है या फट जाता है, इस तरह की चीज़ें होती है अक्सर, तो इसमें घबराना बिल्कुल नहीं है हमें। और यहाँ मैंने chocolate ganache ले लिया है, चूँकि ये chocolate cake है तो इसमें ढेर सारा chocolate ganache जाएगा, जिससे हर बाइट काफ़ी टेस्टी बनने वाली है। तो इस तरह से हमने घर पर तैयार की हुई chocolate ganache को भी ले लिया है और इसे समान रूप से फैला दिया है चारों तरफ।
और इसके बाद टॉप लेयर को हमने पलट करके ले लिया है और जब जो गैप दिख रहा है उसे इस तरह से क्रीम बीच बीच में भर लेना है ताकि कहीं से भी ये छेद नहीं दिखना चाहिए। और इस तरह का जब हम गैप को फील कर लेते हैं ना तो हमारी केक की हाइट अच्छी हो जाती है और समान लेयर, लेयरिंग जो होती है वो एक समान दिखती है, कहीं ऊंचा कहीं नीचा नहीं दिखता है। तो इस तरह से हमने सेकेंड लेयर को कवर कर लिया है, क्रम कोटिंग कर ली है। इसके बाद इसकी सोकिंग करेंगे। सोकिंग के दौरान भी बहुत ध्यान रखना है। ऐसे भी दोस्तों हम प्लेन वाटर से ही हमेशा हमेशा सोकिंग करते हैं अपने केक स्पॉन्ज की, क्योंकि हमारी whipping cream काफ़ी स्वीटेंड होती है और इस पर जो ganache हम लोग अप्लाई करते हैं तो काफ़ी chocolate डालने की वजह से वो ऑलरेडी बहुत मीठी होती है। तो मिठास की बैलेंस बनाए रखने के लिए हम लोग प्लेन वाटर से इसकी सोकिंग करते हैं। और यहाँ हमने फाइनल फ्रॉस्टिंग कर रही, कर ली है अपनी केक की। और इसके बाद क्या करना है कि दोस्तों जब भी हम tiger print cake बनाते हैं तो हमें एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमारी आइसिंग की हुई केक पहले से रेडी रहनी चाहिए। पर चूँकि हमारे पास टाइम नहीं है तो इस काम को हम लोग फटाफट कर रहे हैं, जिसकी वजह से कई गड़बड़ियाँ होने वाली है। जब हम ताज़ी केक तैयार करके और तुरंत उस पर टाइगर प्रिंट करने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है कि चूँकि ये क्रीम भी अभी सेट नहीं हुई है और इसमें जब हम लोग गरम-गरम chocolate डाल देंगे तो इससे क्या होगा कि क्रीम मेल्ट होने का खतरा बना रहेगा। और यही चीज़ बराबर हो जाता है क्योंकि कई बार हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है। तो दोस्तों इस तरह की छोटी-मोटी बातें होती रहती है, इसे नज़रअंदाज करते हुए हमें काम को सीखना है। और यहाँ पर हमने प्लेन प्लास्टिक कार्ड से अपने केक को शार्प एजेस देने की कोशिश की है। और इसके बाद जो हमारा ganache है वो काफ़ी गर्म होना चाहिए, तभी टाइगर प्रिंट हमारा तैयार होगा, नहीं तो फिर वो प्रॉपर टाइगर प्रिंट हमारा नहीं बन पाता है। तो इस समय हमने क्या किया है, chocolate को गर्म करके ले लिया है और यहाँ पर एक पैलेट नाइफ के ऊपर मैंने white glaze लिया है और इसमें मैजिक कंपनी की मैंने गोल्डन कलर ली हुई है। और इस तरह से हमें क्या करना है, chocolate को इसमें पोर करके और दूसरी पैलेट नाइफ को फटाफट यहाँ पर चला देना है। तो बीच में से आपको दिखेगा दोस्तों, देखिए कितना प्यारा हमारा टाइगर प्रिंट तैयार हुआ है।